नमस्कार दोस्तों, मेरा नाम है डॉक्तर नीलम शर्मा, इस विडियो में हम दिसकस करेंगे कि क्लोटर माजोल क्रीम का उप्योग किन कंडिशन्स में किया जाता है, क्लोटर माजोल क्रीम को कैसे लगाना चाहिए और क्लोटर माजोल क्रीम की वज़से क्या साइड इफेक्स हो सकते हैं और यह भी डिसकस करेंगे कि क्लोटर माजोल क्रीम को लगाते समय क्या-क्या सावधानिया रखनी चाहिए क्लोटर माजोल एक सॉल्ट नेम है Clotter Marjol Cream को सरफाज और क्लोसिप आदी ब्रैंड नेम से भी जाना जाता है Clotter Marjol Cream एक एंटी फंदल दवा है Clotter Marjol Cream का उप्योग फंदल इंफेक्शन होने पर किया जाता है तवचा पर फंदल इंफेक्शन होने पर तवचा में लाल धब्बे, दाद, खाज, खुजली और तवचा में जखम आदी लक्षन दिखाई देने लगते हैं इसके अलावा फंदल इंफेक्शन होने पर तवचा पर पपडी जमना, तवचा का पपडी बन कर उतरना, तवचा में दरारे होना, तवचा का कुछ हिस्सा सफेद वन नरम होना आदी लक्षन भी फंदल इंफेक्शन होने पर हो सकते हैं फंदल इन्फेक्शन शरीर के किसी भी हिस्से में हो सकता है फंदल इन्फेक्शन नाखुनों और जांगों में भी हो सकता है इसलिए नाखुनों और जांगों के फंदल इन्फेक्शन को ठीक करने के लिए भी डॉक्तर क्लोटर माजोल क्रीम को लगाने की सला दे सकते हैं। अब हम डिसकस करेंगे की क्लोटर माजोल क्रीम को कैसे लगाना recommended होता है। क्लोटर माजोल क्रीम को लगाने से पहले आपको अपने हाथों और प्रभावित एरिया को अच्छी तरह से धो लेना चाहिए। क्लोटर माजोल क्रीम को ज्यादा रगड कर नहीं लगाना चाहिए। तो क्रिप्या वीडियो को लाइक करना न भूले। अब हम डिसकस करेंगे कि क्लोटर माजोल क्रीम की वज़से क्या साइड इफेक्स हो सकते हैं। वैसे तो ज्यादा तर व्यक्तियों में क्लोटर माजोल क्रीम की वज़से कोई साइड इफेक्स नहीं होते हैं। लेकिन कुछ पसेंट व्यक्तियों में क्लोटर माजोल क्रीम की वज़से कुछ सामान्य साइड इफेक्स हो सकते हैं। जैसे त्वचा में जलन, त्वचा में खुझली, त्वचा में रैडनेस, त्वचा में सूजन और त्वचा की एक पतली लेयर पप्री बन कर उतर सकती हैं। अगर आपको क्लोटर माजोल क्रीम को लगाने के बाद त्वचा में बहुत तेज खुझली, जलन, त्वचा पर सूजन, त्वचा पर रैडनेस, त्वचा पर रैशेस या त्वचा पर छाले होना और त्वचा पर सुई चुबने जैसी समवेदना ज्यादा होती है या ऐस ऐसा कोई लक्षन लगातार बना रहता है, तो ये लक्षन क्लोटरमाजोल क्रीम की वज़े से एलर्जी होने पर भी हो सकते हैं। यदि आपको क्लोटरमाजोल क्रीम को लगाने के बाद ऐसा कोई लक्षन लगातार बना रहता है, तो आपको तुरंथ ही डॉक्तर से अब हम डिसकस करेंगे कि क्लोटर माजोल क्रीम को लगाते समय क्या-क्या सावधानिया रखनी चाहिए। फंदल इन्फेक्शन एक व्यक्ती से दूसरे व्यक्ती को फैल सकता है। इसलिए जब तक फंदल इन्फेक्शन अच्छी तरह से ठीक न हो जाए। तब तक संक्रमित व्यक्ती के कपडो और शारिरिक संपर्ख में आने से बचना चाहिए। उसलिए क्लोटर माजोल क्रीम को आख, नाख, मोह और वजाइना के अंदर नहीं लगाना चाहिए। प्रेगनेंट महिलाओं और स्तनपान करा रही महिलाओं के लिए क्लोटर माजोल क्रीम का उप्योग करना सुरक्षित है। इसलिए डॉक्टर जरूरत पढ़ने पर प्रेगनेंट महिलाओं और स्तनपान करा रही महिलाओं को क्लोटर माजोल क्रीम को लगाने की सला दे सकते हैं। वीडियो को देखने के लिए आपका धन्यवाद अगर आपको वीडियो पसंद आया तो प्लीज वीडियो को लाइक कर देना, चैनल को सब्सक्राइब कर लेना और अगर आपका क्लोटर माजोल क्रीम से संबंधित कोई प्रश्न है तो आप कमेंट करके पुछ सकते हैं।